Friend, welcome to my YouTube channel a ray of knowledge by C S K. दोस्तों, आज हम इस वीडियो में देखने जा रहे हैं चक्रवात के बारे में और इसके बाद हम एक वीडियो बनाएँगे जिसमें यह दर्शाएँगे कि मैप के थ्रू कि किस जगह पर कौन सा चक्रवात आता है। साथ ही आप लोगों को हम ये भी बताने का कोशिश करेंगे कि चक्रवातों का नामकरण कैसे रख किया जाता है। उन्नीस सौ तिरपन से ऐसा व्यवस्था किया गया और इस, इसमें जो है कैसा कैसा मतलब कमेटी का गठन होता है और किसके थ्रू, किन देशों के थ्रू नामकरण किया जाता है। तो दोस्तों, देर न करते हुए हम इस वीडियो में आगे की तरफ बढ़ते हैं। उससे पहले आप हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर दें। दोस्तों, जब हम चक्रवात की बात करते हैं तो यह एक घूमती हुई वायु राशि है जिसके आँख अथवा केंद्र में, यह देखिए दोस्तों, यह एक घूमती हुई वायु राशि है। यह क्या है कि घूमती हुई वायु राशि है, इधर इस टाइप से इसका डायरेक्शन है, इस टाइप से डायरेक्शन है। यह एक मतलब कहने का मतलब प्रेशर डिफरेंस के कारण ऐसा क्रिएट होता है, जिसमें यहाँ पे लो प्रेशर एरिया होता है, यहाँ लो प्रेशर एरिया और साइड से हाई प्रेशर एरिया वाले एयर जो है, हम जानते हैं कि एयर का क्या खासियत है कि वो हाई प्रेशर से लो प्रेशर की ओर बढ़ता है। तो अब ये क्या होगा कि हाई प्रेशर से लो प्रेशर की ओर चलना स्टार्ट हो जाएगा और बीच में निम्न दाब का क्षेत्र क्रिएट हो जाता है। और ये कैसे क्रिएट होता है इसके बारे में भी आगे आपको बताया जाएगा। तो दोस्तों, इस तरह के जो वायु दाब है यह क्या होता है, इसको हम साइक्लोन के नाम से जानते हैं। इसके आँख में, इसका जो बीच, बीच वाला क्षेत्र है, जो लो प्रेशर एरिया है, यहाँ पे लो प्रेशर होता है, इसको कहते हैं चक्रवात की आँख। चक्रवात की आँख इसे कहते हैं। अब दोस्तों आगे की ओर बढ़ते हैं। फेरेल का नियम। दोस्तों फेरेल का नियम के बारे में जानते हैं। जैसे चक्रवात कोई भी उठती है तो वो किस दिशा में बहेगी, जैसे उत्तरी गोलार्ध में किस डायरेक्शन में चक्रवात होगा और दक्षिणी गोलार्ध में किस डायरेक्शन में चक्रवात होगा, इसी के बारे में फेरेल का नियम है, जो कि कोरियोलिस फोर्स के कारण ऐसा संभव होता है कि उत्तरी गोलार्ध में दाहिनी ओर, उत्तरी गोलार्ध में दाहिनी ओर और दक्षिणी गोलार्ध में बाईं ओर मुड़ जाती है। कहने का मतलब उत्तरी गोलार्ध में clockwise, clockwise, क्लॉक इस टाइप से घूमती है दोस्तों, क्लॉकवाइज उत्तरी गोलार्ध में, और ये जीरो डिग्री अक्षांश है तो दक्षिणी गोलार्ध में यह इस टाइप से घूमेगी एंटी क्लॉकवाइज।
तो दोस्तों आगे की ओर हम बढ़ते हैं। यहाँ देखिए होता क्या है कि पृथ्वी पश्चिम से पूरब के डायरेक्शन में, कहने का मतलब अपने अक्ष पर इधर से इधर घूमती है, पश्चिम से पूरब के डायरेक्शन में इधर से इधर घूमती है। तो इस स्थिति में क्या होगा, अगर हम पृथ्वी के सापेक्ष देखें तो यहाँ की हवा जो है, इधर की हवा, इधर की हवा और इधर की हवा, इन दोनों तरफ की हवाएँ जो है पृथ्वी के घूमने के बाद यह विक्षेपित हो जाएगी। यह कैसा, यह इस टाइप से विक्षेपित होगी और इधर की हवा जो है इस टाइप से विक्षेपित होगी, क्योंकि पृथ्वी जो है इधर की ओर बढ़ रही है। तो दोस्तों देखिए यह एंटी clockwise, clockwise, ये डायरेक्शन clockwise है और ये डायरेक्शन एंटी clockwise. कहने का मतलब जीरो डिग्री के ऊपर नॉर्दर्न हेमिस्फीयर उत्तरी गोलार्ध में हवा का रुख कैसा होता है, clockwise होता है, और दक्षिणी गोलार्ध में इसका रुख एंटी clockwise होता है। देखिए दोस्तों इसी को कोरियोलिस इफेक्ट भी कहते हैं। अभी जो हम आपको फेरल, फेरेल के लॉ बताए हैं उसी को एक तरह से कहने का मतलब कोरियोलिस इफेक्ट भी कहते हैं। यह कोरियोलिस बल के कारण क्रिएट होता है, जो कि आप फिजिक्स में अच्छा से पढ़ेंगे। तो दोस्तों देखिए यह क्या हुआ कि उत्तरी गोलार्ध में यह इस टाइप से मुड़ गया, इस टाइप से मुड़ गया। कहने का मतलब इसको गौर से आप देखिए, यह इधर आ रहा है, यह इधर आ रहा है, फिर यह इधर आ रहा है। कहने का मतलब एक तरह से हर किसी का डायरेक्शन जो है, देखिए हर किसी का डायरेक्शन इस टाइप से है, इस टाइप से है। यहाँ भी देख लीजिए इस टाइप से है, मतलब clockwise डायरेक्शन है। और ये कैसा है, एंटी clockwise डायरेक्शन है। और फाइनली जो है हम अगर समझने का प्रयास करते हैं तो यहाँ देखिए दोस्तों, यह आपको जीरो डिग्री अक्षांश है, यह जीरो डिग्री अक्षांश है। यहाँ देखिए दोस्तों ये जीरो डिग्री अक्षांश है और इसके उत्तर में, उत्तर में clockwise डायरेक्शन में हवा चल रही है और इसके दक्षिण में एंटी clockwise हवा चल रही है। अब दोस्तों यह जो फेरेल का लॉ है, कोरियोलिस इफेक्ट जो समझाएं अभी, यह वास्तव में डिपेंड करता है कि जैसे कोई भी चक्रवात है वह किस डायरेक्शन में चलेगा, उसका डायरेक्शन क्या होगा। तो उत्तरी गोलार्ध में कोई भी चक्रवात का डायरेक्शन कैसा होगा, clockwise होगा, और दक्षिणी गोलार्ध में वही चक्रवात का डायरेक्शन एंटी clockwise होगा। अब देखिए दोस्तों चक्रवात कैसे बनता है इसके बारे में हम थोड़ा सा जान लेते हैं। तो देखिए होता क्या है कि ये जैसे समुद्री सतह है, समुद्री सतह है तो इस, इस जगह पे क्या होगा, समुद्री सतह पे पानी है। और हम क्या जानते हैं कि जीरो डिग्री से ऊपर जब जाते हैं साढ़े तेईस डिग्री पे कर्क रेखा, इसके बारे में आपको पिछली वीडियो में मिल जाएगा, अगर आप देखना चाहते हैं तो वहाँ जा कर के आप देख सकते हैं। ये जो है कर्क रेखा और मकर रेखा, इसके बीच में क्या होता है, सूर्य बारहों मास ऊपर नीचे होती रहती है। कहने का मतलब यह क्षेत्र उष्णकटिबंधीय क्षेत्र है और यह उष्णकटिबंधीय क्षेत्र में होगा क्या कि सूर्य की रोशनी पड़ेगी और तापमान के कारण यहाँ का जल जो है वाष्पीकृत होकर के ऊपर की ओर ऊपर की ओर उठने लगेगा, ऊपर की ओर उठने लगेगा। जल भी प्लस वायु भी। जैसे कोई भी चीज़ जब गर्म होता है उसका घनत्व घट जाता है और जब घनत्व घट जाएगा तो वो ऊपर की ओर बढ़ना स्टार्ट हो जाएगा। इसी तरह से यह ऊपर की ओर उठने लगता है तो क्या होता है, यहाँ एक लो प्रेशर एरिया क्रिएट हो जाता है। यहाँ लो प्रेशर एरिया क्रिएट होने के बाद क्या होगा कि इसके आसपास के क्षेत्र में जो भी वायुदाब है वो तो हाई प्रेशर हो जाएगा, वो चाहेगा हम इसी के तरफ लो प्रेशर एरिया की तरफ बढ़ें। अब यह जब बढ़ना चाहेगा तो यहाँ पे कोरियोलिस इफेक्ट काम करेगा कि वो आखिर हो कहाँ रहा है। कहने का मतलब उत्तरी गोलार्ध में हो रहा है या दक्षिणी गोलार्ध में। अगर वह उत्तरी गोलार्ध में हो रहा है तो वो क्या होगा, वहाँ का हवा इस डायरेक्शन में चलता हुआ आएगा, इस डायरेक्शन में चलता हुआ आएगा और यह जो है एक साइक्लोन का फॉर्मेशन करेगा। और वही जब अगर दक्षिणी गोलार्ध में हो रहा है तो वो एंटी clockwise डायरेक्शन में चलता हुआ फॉर्मेशन होगा। अब दोस्तों अगर आप यह जानना चाहते हैं कि किस क्षेत्र में कौन सा साइक्लोन आता है तो उसके बारे में हम आप लोगों को अगले वीडियो में समझा देंगे, जिसका लिंक इसमें डाल दिया जाएगा। धन्यवाद दोस्तों, आप हमारे इस चैनल को कृपया सब्सक्राइब करें और शेयर करें। Thank you.